बिहार की Nitish सरकार की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही है। राज्य में बिक रही नकली शराब को लेकर मच रहा बवाल बढ़ता ही जा रहा है और अब तो जेडीयू के एक विधायक ने ऐसा बयान दे दिया है जिससे सरकार एक बार फिर विपक्ष के निशाने पर आ गई है। क्या बोले जेडीयू विधायक, देखिए ये खास रिपोर्ट।
बिहार में जहरीली शराब के चलते जान जाने वालों की बढ़ती संख्या के चलते राज्य के Nitish सरकार की मुश्किलें बढ़ती ही जा रही है। हाल ही में सीएम Nitish कुमार के गृह जिले नालंदा में ही जहरीली शराब से कई लोगों की जान गई। करीब दो महीने पहले समस्तीपुर, बेतिया और गोपालगंज में जहरीली शराब से करीब 40 लोगों ने अपनी जान गंवाई थी। अब इन सब मुश्किलों से जूझ रही Nitish सरकार अपने ही विधायकों के बयानों के चलते मुसीबत में आ गए हैं। जनता दल यूनाइटेड के विधायक गोपाल मंडल ने बिहार में जहरीली शराब के शिकार हुए लोगों को लेकर एक अजीबो गरीब बयान दे दिया है। गोपाल मंडल ने कहा है, लोग मर रहे हैं तो जगह भी तो खाली होनी चाहिए, अगर ऐसे ही मरते रहेंगे तो जनसंख्या भी घटेगी। बॉर्डर सील कर दिए गए, इसलिए कम शराब आ रही है, खेत के रास्ते शराब लाई जाती है। गोपाल मंडल अक्सर ही अपने बयानों के चलते सुर्खियों में बने रहते हैं। ऐसे में उनके इस बयान से एक बार फिर Nitish सरकार सबके निशाने पर आ गई है। बता दें कि राज्य में पिछले साल जहरीली शराब से एक दो नहीं पूरे तेरह मामले सामने आए थे। इनमें करीब छियासठ लोगों की जान गई थी। हाल ही में नालंदा में हुई घटना से पहले बीते वर्ष 28 अक्टूबर की रात मुजफ्फरपुर के सैरिया थाना क्षेत्र में आठ लोगों की जान जाने के बाद हड़कंप मच गया था। राज्य में एक तरफ शराबबंदी और दूसरी तरफ जहरीली शराब से जा रही जानों के बीच विपक्ष और यहां तक कि जेडीयू की सहयोगी पार्टी भाजपा के नेता भी शराबबंदी कानून के प्रावधानों पर सवाल उठा रहे हैं, जिसके बाद Nitish सरकार ने पिछले दिनों कानून के कुछ प्रावधानों में संशोधन करते हुए शराब बेचने वालों के मुकाबले शराब पीने वालों के साथ कुछ नरमी बरतते जाने की बात कही है। DB Live की रिपोर्ट।